हे गाइस देखो Urja global, Urja global भी मैंने आपको कई बार बता रखा है कि डेट फ्री एक बहुत ही अच्छा और शानदार स्टॉक है। और कुछ लोगों ने कमेंट किया था कि सर Urja global में क्या करना चाहिए, तो मैं आपको बोलूँगा करना क्या चाहिए, अभी तो केवल बाय ही करना चाहिए, और क्या कर सकते हैं इससे ज़्यादा। देखो आने के लिए तो मैं आपको बता दूँ चार्ट पैटर्न के हिसाब से जिस तरीके से ये स्टॉक कई बार ऊपर गया है तो थोड़ा कभी नीचे नीचे भी आ जाता है, देखो कई बार नीचे भी आ जाता है, तो हो सकता है कि इस बार थोड़ा भी नीचे आ जाए, क्योंकि अगर आप देखोगे तो इस टाइम थोड़ा हाई है। ये देख सकते हैं अपने लगभग हाई वाले, लगभग ये जो दस रुपये आपको दिख रहा है ना, इसी के लेवल में चल रहा है। हाँ थोड़ा बहुत कभी कभी देखो, थोड़ा बहुत कभी गिरावट हो जाती है, कितने परसेंट के आसपास होता है, ज़्यादा नहीं होता होगा, फिर भी अगर हम देखेंगे तो थर्टी फोर्टी परसेंट की गिरावट हो ही जाती है, है कि नहीं, हो ही जाती है, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी। तो मैं आपको बोलूँगा इतना तो आपको बेयर करना सीखना ही पड़ेगा। अगर आप पेनी स्टॉक्स खरीद रहे हो तीस चालीस पचास परसेंट का, अगर आप नहीं चाहते हो कि मुझे मतलब ऐसा लॉस ना हो, तो मैं आपको बोलूँगा ऐसा हो ही नहीं सकता। पेनी स्टॉक्स का सबसे पहला रूल मैं आपको बता देता हूँ, जितनी ऊपर से जाएगा जाने दो, लेकिन ये पचास परसेंट पे आके रुक जाएगा और फिर ये कंसोलिडेट करना स्टार्ट कर देगा। पहला रूल, जितना ऊपर जाएगा जाएगा, लेकिन उसके बाद आएगा नीचे और फिर पचास परसेंट के आसपास कंसोलिडेट करेगा। तो इतना तो आपको पता होना चाहिए और इतना आपको पता आ, मतलब पहले से भी सोच के रखना चाहिए। सोच लो, सपोज अगर आपने स्टॉक्स यहाँ भी खरीदा तो यहाँ पर भी है तो कोई टेंशन की बात नहीं, दोबारा दौड़ेगा तो आपको प्रॉफिट निकाल के दे देगा। और ये स्टॉक्स अगर आप देखो तो अपने लाइफ टाइम की हाई पे दौड़ रहा है, कई बार ये लगभग दस रुपये को टच करने की कोशिश की है। अगर टेन रुपीज़ से ये स्टॉक्स ऊपर जाता है और लगभग एक हफ्ते तक तो मुझे लगता है कि ये स्टॉक एक नया लेवल बनाने की कोशिश करेगा, जो कि लगभग हम सोच नहीं सकते। दस रुपये के ऊपर गया तो दस रुपये के ऊपर गया तो एक नया लेवल मतलब क्रिएट कर ही देगा, बहुत तगड़ा वाला। बहुत जल्द कंपनी का Market कैप लगभग 500 करोड़ से भी ऊपर जाने वाला है, 474 करोड़ के आसपास आपको देखने को मिल रहा है। ये भी लगभग धीरे धीरे आपको बढ़ता हुआ नजर आएगा यहाँ पर, सही है। और ये कंपनी में अगर आप देखो तो मैंने आपको कई बार बता रखा है कंपनी के ऊपर डेट है नहीं, कोई टेंशन वाली बात नहीं है यहाँ पर। लगभग गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए कंपनी काम करती है, अप्रूव चैनल पार्टनर है यहाँ पर आप देख सकते हो, जो कि रिन्यूएबल एनर्जी के लिए कंपनी काम करती है, चारों तरफ से ये कंपनी काम करती है। आप देख सकते हो सोलर वगैरह हो गया, जो लाइट वगैरह हो गया, लाइट लाइट ये जो आप लाइट लगाते हो ना घर में, जो एलईडी वगैरह जो लाइट लगाते हो उसमें मार्जिन बहुत ज़्यादा होता है, मार्जिन याद रखेगा। डिक्सन टेक्नोलॉजी ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कहाँ से कमाते हैं, लाइट लाइट याद होगा आपको अगर आप देखना चाहते हो तो डिक्सन टेक्नोलॉजी लगभग लाइट वगैरह बेच के ही ज़्यादा पैसा कमाती है। उसके बाद एलईडी आता है उसका। Solar power plant, decentralise solar, अपना ये जितनी भी सारी चीज़ें हैं ये कंपनी खुद ही काम कर लेती है। चाहे सप्लाई करना हो, डिज़ाइन करना हो, कंसल्ट करना हो, इंस्टॉल करना हो, मतलब जो भी हो सकता है कंपनी कर लेती है अपने हिसाब से। कंपनी का आप चाहो तो पी रेशियो भी देख सकते हो, कंपनी कहाँ पर चल रही है ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर देख सकते हो कंपनी कहाँ पर चल रही है, लगभग two seventy six point nine आपको बताया जा रहा है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो लगभग इंडस्ट्री कितना 38 में है और Market कितना है तो लगभग 18 के आसपास चल रहा है। ये देख सकते हो, ये पूरा वैल्यूएशन अगर आप देखना चाहते हो तो यह ये आपको पूरी तरीके से टेक्निकली देखना पड़ेगा सारी चीज़ों के बारे में। देखो कंपनी के बारे में इनसफिशिएंट डेटा, जैसे कि इंट्रिंसिक वैल्यू वगैरह अगर आप निकालना चाहते हो तो इनसफिशिएंट डेटा देखने को मिल जाएगा, क्योंकि कंपनी काफ़ी छोटी है इस वजह से। कंपनी का अर्निंग और कंपनी का फ्री कैश फ्लो, देखो कंपनी के पास फ्री कैश फ्लो नहीं है, फ्री जैसे कि यहाँ पर ही नज़र आएगा आपको, देख सकते हो। कंपनी के पास जो फ्री कैश फ्लो होना चाहिए ना, ये देख सकते हो, जो कि ये जो आपको दिख रहा होगा, सही है। तो कंपनी का फ्री कैश फ्लो है ही नहीं, नेगेटिव में। उसके बाद अगर कंपनी का अर्निंग देखोगे तो कंपनी अभी देख सकते हैं एकदम नॉर्मल वे में अर्न कर रही है, मतलब अपने जो लाइन है, जो कंपनी का ज्योग्राफिकल बाउंड्री है उसी के आसपास है। कंपनी का अर्निंग भी कुछ ज़्यादा नहीं हुआ, याद रखो। तो बहुत बड़ी कंपनी अभी प्रॉफिट में भी नहीं है, क्योंकि जितने भी सोलर पैनल वाले अगर जितने भी देखो प्रोडक्ट वगैरह हैं, ये बड़े बड़े कंपनी में एक्वायर कर रही है। तो ये छोटी सी कंपनी है जो लगभग टू व्हीलर के लिए भी काम कर रही है, थ्री व्हीलर के लिए भी काम कर रही है और फोर व्हीलर के लिए भी काम कर रही है। तो बहुत छोटी कंपनी, कंपनी के पास फ्री कैश फ्लो कुछ है ही नहीं यहाँ पर। और ऊपर से आपको बताया जा रहा है, देख सकते हैं क्वार्टरली अर्निंग बताया जा रहा है, प्रॉफिट मार्जिन आपको बताया जा रहा है। तो कंपनी छोटी है तो छोटा छोटा ही आपको प्रॉफिट देखने को मिल जाएगा, इसमें बड़ा क्वेश्चन है नहीं। कंपनी का पास्ट अर्निंग ग्रोथ भी अगर मैं आपको बताना स्टार्ट करूँ, या प्रेजेंट या फ्यूचर में कितना था, मतलब पहले कितना था, ये सारी चीज़ अगर बताना स्टार्ट करूँ तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा यहाँ पर, समझ रहे हो। कंपनी का जो असेट है फोर बिलियन के आसपास बताया जा रहा है, लाइबिलिटी लगभग फोर बिलियन के आसपास आपको बताया जा रहा है। असेट यहाँ पर जो लॉन्ग टर्म आपको असेट जो वगैरह बताया जा रहा है वो वन बिलियन के आसपास है, समझ रहे हो। तो ये आपको पता होना चाहिए कि कंपनी के पास असेट कितने हैं और लाइबिलिटी कितने हैं। तो कंपनी में मैं आपको बोलूँ तो लगभग लॉन्ग टर्म के लिए कोई लाइबिलिटी नहीं है और बहुत छोटा है, मतलब कंपनी इसको कभी मतलब झटके से हटा देगी। तो लॉन्ग टर्म के लिए कंपनी काफ़ी अच्छा है, यहाँ पर देख सकते हो। लॉन्ग टर्म के लिए आपको बताया गया, शॉर्ट टर्म के लिए यहाँ पर आपको बताया गया, असेट लाइबिलिटी आपको बताया जा रहा है, यहाँ पर देख सकते हो फाइनेंशियल पोजीशन आपको बताया जा रहा है, सही है। तो ये असेट है और ये लाइबिलिटी है, तो कुछ कुछ ही फर्क आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पर। अब क्या होता है, ये सारी चीज़ें लोग नहीं देखेंगे ना, ये सारी चीज़ें लोग ध्यान नहीं देते हैं। और एक भी शेयर प्लेज नहीं है, बहुत छोटी कंपनी है, मैं आपको बोलूँगा ज़्यादा प्रॉफिट भी नहीं होता, एक भी शेयर प्लेज भी नहीं है। और उसके बाद अगर आप देखोगे क्या बोलते हैं हम कि और कंपनी पर डेट वगैरह भी नहीं है। अगर हम देखते हैं सितंबर 2020 में तो कंपनी का यहाँ पर देख सकते हो thirty one point five five percent के आसपास कंपनी की हिस्सेदारी थी, लेकिन अभी देखो सितंबर 2021 में तो 31.97 के आसपास हो चुका है। मतलब प्रमोटर्स ने थोड़ी बहुत हिस्सेदारी बढ़ाई है, लेकिन प्रमोटर्स ने हिस्सेदारी बेची नहीं। अगर बेचना ही होता तो कब कब बेच चुके होते। तो मैं आपको बोलूँगा छोटी कंपनी है और छोटा ही उम्मीद रख सकते हैं। कंपनी में बहुत सारी आपको प्रॉब्लम भी देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि देखो भाई अगर आपको सब कुछ सही चाहिए, एक्सेलेंट कंपनी चाहिए, तो मैं आपको बोलूँगा चल जाओ भाई, बड़े बड़े कंपनी है जो चार हज़ार पाँच हज़ार रुपये के रेट में आपको देखने को मिलते हैं, वो भी खरीद सकते हो अगर आपको ज़्यादा अच्छा वाला चाहिए। छोटे स्टॉक्स में रिस्क रहता ही रहता है, मैं आपको पहले बता दूं। और अगर आप स्टॉक Market में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आप N S C, B S C, mutual fund कुछ भी खरीद सकते हो। और जो चार्जेस वगैरह हैं बहुत छोटे हैं भाई, डीमेट अकाउंट तो बिल्कुल फ्री में ही होते हैं यहाँ पर, सही है। तो मेरे हिसाब से लगता है कि स्टॉक लॉन्ग टर्म तक रखना चाहिए आपको, सही है। थोड़े बहुत पैसे डाल के पोर्टफोलियो को किसी कोने में छोड़ दो, इस कोने में, उस कोने में, इस कोने में, कहीं पर भी डाल के छोड़ दो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लॉन्ग टर्म की कंपनी का भविष्य अच्छा है, शॉर्ट टर्म में तकलीफ देखने को मिलती है भाई, सही है ना। तो शॉर्ट टर्म जो अ, क्या होता है, बिल रिसीवेबल वगैरह होते हैं कंपनी के पास, समझ रहे हो, तो वो क्या होता है कि कंपनी के पास मतलब थोड़ा बहुत शॉर्ट टर्म में थोड़ा प्रॉब्लम होती है, लेकिन क्या होता है शॉर्ट टर्म में जो पैसा देना होता है वो कंपनी दे देती है। तो लंबे समय में अगर लंबा डेट होगा तो कंपनी को क्या होता है, इंटरेस्ट ज़्यादा देना पड़ जाता है, तो वो सब नहीं है। तो मेरे हिसाब से लॉन्ग टर्म के लिए रखना ज़्यादा बेस्ट है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।